हेलो स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर भुवनेश्वर सुथार, मांगीलाल बागड़ी राजकीय महाविद्यालय नोखा से। हम अध्ययन कर रहे हैं कंपन घूर्णन स्पेक्ट्रम, Vibrational Rotational Spectrum के बारे में। इससे पहले हम अध्ययन कर चुके हैं घूर्णन ऊर्जा स्तर के बारे में। घूर्णन ऊर्जा स्तर में हमने देखा कि किसी भी अणु में दो या दो से अधिक परमाणु होते हैं। अगर इन अणुओं को यदि ऊर्जा दी जाती है तो इनके परमाणु किसी स्वतंत्र अक्ष के सापेक्ष घूर्णन गति कर सकते हैं। अगर ऊर्जा के मान में वृद्धि कर दी जाए या इस ज़्यादा ऊर्जा दी जाए तो यह भी संभव है कि अणु के जो परमाणु हैं उनके जो बॉन्ड हैं, बंध हैं, वह उन, उसमें स्थिरता आ जाए और परमाणु कंपन गति करने लगे, जिसके संगत हमने कंपन ऊर्जा स्तर की बात की और कंपन स्पेक्ट्रम के का अध्ययन किया। कंपन ऊर्जा स्तर जो है उनमें ऊर्जा स्तर के मध्य का अंतराल नियतांक नियत रहता है। यह ऊर्जा के ऊर्जा अवस्था पर निर्भर नहीं करता, आ, उसके क्वांटम नंबर पर निर्भर नहीं करता। जबकि घूर्णन ऊर्जा स्तर में हमने देखा कि जैसे जैसे ऊर्जा स्तर के मान में वृद्धि होती है उसके संगत ऊर्जा में के मान में भी वृद्धि होती है, जिससे क्रमागत ऊर्जा स्तरों के मध्य का जो ऊर्जा अंतराल है वह भी निरंतर बढ़ता रहता है। घूर्णन ऊर्जा स्तर के संगत जो आवृत्ति है या ऊर्जा है वह चरम अवरक्त क्षेत्र या माइक्रोवेव रीजन के आसपास था, जबकि कंपन ऊर्जा स्तर में जो ऊर्जा स्तर की जो ऊर्जा है वह हमें इंफ्रारेड रीजन में प्राप्त होती है। तो यह दोनों जो क्रियाएँ हैं वह पृथक रूप से हों यह सम, आ, हमेशा ज़रूरी नहीं है। लिक्विड केस में या गैस केस, गैसीय मॉलिक्यूल्स में यदि आ, हम कंपन ऊर्जा स्तरों की बात करें तो कंपन ऊर्जा स्तरों के अंदर कुछ घूर्णन ऊर्जा स्तर भी संभव है। तो अवरक्त क्षेत्र में द्रव से प्राप्त जो स्पेक्ट्रम है वह शुद्ध कंपन स्पेक्ट्रम होता है, क्योंकि उनके अंतर आणविक अन्योन्य क्रिया जो होती है वह स्थिर होती है और अणुओं में घूर्णन जो है वह संभव नहीं हो पाता। लेकिन गैसीय या वाष्प अवस्था में अणुओं के मध्य की दूरी ज़्यादा होती है और अणु के घूर्णन को उत्तेजित करने के लिए आवश्यक ऊर्जा सदैव कंपन के लिए आवश्यक ऊर्जा से कम होती है। अतः घूर्णन कराना चाहें तो कंपन के साथ घूर्णन भी संभव है। इस प्रकार प्रत्येक कंपन ऊर्जा स्तर के साथ अनेक घूर्णन ऊर्जा स्तर संबद्ध होते हैं, जिनका हमने ऊर्जा के साथ एक ऊर्जा के मान के साथ में एक ग्राफ प्लॉट किया हुआ है, चित्रानुसार आरेखित किया हुआ है। V equal to zero के लिए, v equal to one, v equal to two, ये कंपन ऊर्जा स्तरों की बात कर रहे हैं और हर एक कंपन ऊर्जा स्तर में कई सारे हमारे पास में घूर्णन ऊर्जा स्तर उसके साथ एसोसिएट होंगे। एक कंपनित ऊर्जा स्तर के घूर्णन ऊर्जा स्तर से संबद्ध ऊर्जा स्तर से दूसरे कंपन ऊर्जा स्तर के घूर्णन ऊर्जा स्तर में संक्रमण को हम क्लोजली पैक्ड स्पेक्ट्रम के रूप में प्राप्त कर सकते हैं। ये जो रेखाएँ हैं उन रेखाओं को हम कंपन घूर्णन स्पेक्ट्रम कहते हैं, यानी जो हम गैसीय अवस्था में मॉलिक्यूल से इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं, क्योंकि इसमें क्या होगा, कंपन अवस्था के साथ साथ घूर्णन ऊर्जा स्तर में भी क्या होता है, संक्रमण होता है और कॉम्प्लिकेटेड एक स्पेक्ट्रम बनता है जिसमें कंपन और घूर्णन स्पेक्ट्रम दोनों का कंट्रीब्यूशन होता है, दोनों की ऊर्जा अवस्थाओं का कंट्रीब्यूशन होता है, इसलिए इसे हम कंपन घूर्णन स्पेक्ट्रम कहते हैं। और यदि हमारे पास उच्च विभेदन की स्पेक्ट्रोमीटर है तो हम इन कंपन घूर्णन बैंड जो हैं उनको आसानी से अध्ययन कर सकते हैं। तो ये हम देख चुके हैं कंपन ऊर्जा स्तर और घूर्णन ऊर्जा के मान को। तो किसी अणु के कंपन और घूर्णन विधाओं का परस्पर अन्योन्य क्रिया नहीं करता, अपकेंद्रीय विकृति और अनावृत्तिता नगण्य होती है। तो उस केस में जो कंपन और घूर्णन की जो कुल ऊर्जा है, कंबाइंड Vibrational Rotational एनर्जी, जिसको हमने ई वी जे, वी जो है सबस्क्रिप्ट जो हमने यूज किया हुआ है वह वाइब्रेशन के लिए, जे जो है वह रोटेशन के कॉरस्पॉन्डिंग है। तो दोनों की अलग-अलग ऊर्जाओं का योग कर दिया। कंपन के लिए जो ऊर्जा है V plus half H cross omega zero और घूर्णन ई जे का जो मान है वह H cross square upon two I J into J plus one. V जो है वह कंपन क्वांटम संख्या जिसका मान जीरो से प्रारंभ होता है, इंटीजर वैल्यूज होती है zero one two three four and so on. Omega zero जो है वह कोणीय आवृत्ति है कंपन के लिए, उसका मान under root K upon mu, ये हम पहले पढ़ चुके हैं। जे जो है घूर्णन क्वांटम संख्या को व्यक्त करता है, इसका मान भी जीरो से प्रारंभ होता है, zero one two three four इत्यादि पॉसिबल है। आई जो है अणु का जड़त्व गुण है।
के जो है द्विपरमाणुक अणु के लिए बल नियतांक, एम जो है रिड्यूस्ड मास सामान्य द्रव्यमान, और आई का मान जो है हाफ म्यू आर स्क्वायर होता है। यह हम पहले अध्ययन कर चुके हैं। कंपन चित्रानुसार हमने देखा कि कंपन ऊर्जा स्तर v equal to zero और वन में के घूर्णन ऊर्जा स्तरों के मध्य जो सिलेक्शन रूल, अब आते हैं कि ट्रांजिशन जब होगा तो कौन से ऊर्जा स्तर से कौन से दूसरे ऊर्जा स्तर में संभव है। तो इनके जो हमने सिलेक्शन रूल्स पढ़े हुए हैं वो सिलेक्शन रूल यहाँ पे अप्लाई होते हैं। Delta V equal to plus minus one, delta J equal to plus minus one, यानी कंपन ऊर्जा स्तर में भी एक का और घूर्णन ऊर्जा स्तर में भी एक का जो वेरिएशन है वह पॉसिबल है। यानी v equal to zero से v equal to one में संक्रमण से प्राप्त स्पेक्ट्रम की दो रेखाएँ हो सकती है। V equal to zero से v equal to one में दो रेखाएँ प्राप्त हो सकती है। क्यों? क्योंकि एक कंपन के अंदर घूर्णन अवस्थाएँ और होती हैं। तो v equal to zero से v equal to one में जैसे संक्रमण हो रहा है तो इसका हमने यहाँ पे ग्राफ प्लॉट कर रखा है। तो उसके लिए इसके साथ साथ सिलेक्शन रूल्स का दूसरा पार्ट और लगेगा, delta J equal to plus minus one. Delta J का मान प्लस वन भी हो सकता है और माइनस वन भी हो सकता है। जो विशुद्ध रूप से हमने घूर्णन ऊर्जा स्तर पढ़ा था तो delta J equal to plus one जो था वह अवशोषण के लिए और delta J equal to minus one जो है वह उत्सर्जन के लिए था, जबकि यहाँ पे ऐसा हो यह संभव नहीं है। यहाँ पे क्योंकि जे घूर्णन ऊर्जा स्तर की ऊर्जाओं का मान क्या होता है, कंपन ऊर्जा स्तर की ऊर्जा के मान से कम होता है, इसलिए delta J equal to plus और माइनस वन के संगत हमें दो स्पेक्ट्रमी रेखाएँ प्राप्त होती हैं जीरो से वन के लिए। तो delta J equal to minus one का मतलब जे से जे माइनस वन में संक्रमण हो रहा है और इसके संगत जो ब्रांच प्राप्त होती है उसको हम पी शाखा, पी शाखा कहते हैं। और delta J equal to plus one यानी जे से जे प्लस वन के संगत जो शाखा प्राप्त होती है उसको आर कहते हैं। Delta J equal to zero allowed नहीं होता, बहुत इंपॉर्टेंट है। Delta J equal to zero allowed state नहीं है, जीरो यानी सेम जे वैल्यू के लिए संक्रमण संभव नहीं होता। अतः Nu equal to nu zero के संगत कोई सरल रेखा प्राप्त नहीं होती। पी ब्रांच के लिए स्पेक्ट्रमी रेखाओं की जो आवृत्ति है उसका मान हम ज्ञात कर सकते हैं। उसके लिए selection rule delta J equal to minus one, तो अप्लाई कर दिया। पी ब्रांच की जो आवृत्ति है वह ई वन से जीरो में, सॉरी जीरो से वन में संक्रमण ले रहे हैं, तो E one J minus one minus E zero J divided by H, इससे हम आवृत्ति ज्ञात कर सकते हैं पी ब्रांच की। मान रख दिया हमने इसका, तो E equal to one के, sorry V equal to one के लिए वैल्यू हो गई three by two h cross omega zero, J minus one के लिए इसका मान हो गया h cross upon two I, h cross square upon two I J minus one into J, E zero के लिए जो मान हो गया वह आ गया half h cross omega zero, और जे के लिए इसका मान आ गया h cross upon two I J into J plus one. इसको सॉल्व करने पर हमारे पास आवृत्ति का मान आ गया nu P equal to nu zero minus h upon two pi I into J. Nu zero जो है वह कोणीय, वह omega zero upon two pi के तुल्य है और इसका मान one upon two pi under root K upon nu होता है, और जे का मान जो है one two three four and so on values possible है। आर शाखा जो है, आर ब्रांच जो है उसके संगत यदि हम सिलेक्शन रूल देखें delta J equal to plus one और उसके संगत आवृत्ति का जो मान है वह आएगा जीरो से वन में ले रहे हैं, जे की वैल्यू जे से जे प्लस वन में ले रहे हैं तो वैल्यू हो गई E one J plus one minus E zero J upon H. Values रख दिया, ई वन के लिए three by two h cross omega zero, J plus one के लिए वैल्यू हो गई h cross square upon two I J plus one into J plus two, E zero के लिए वैल्यू हो गई h cross omega half h cross omega zero और जे के लिए वैल्यू हो गई minus h cross square upon two I J into J plus one. Solve करने पर हमारे पास आवृत्ति का मान आ गया न्यू आर के लिए nu zero plus h cross upon two pi I J plus one. J का मान जीरो से स्टार्ट होता है और जे इक्वल टू जीरो के संगत कोई भी सिलेक्शन रूल नहीं है, यानी जे इक्वल टू ज़ीरो के लिए सेम जे वैल्यूज़ के लिए संक्रमण संभव नहीं होता तो उसके संगत कोई वर्ण रेखा प्राप्त नहीं होती और nu equal to nu zero के संगत आवृत्ति भी कोई हमें प्राप्त नहीं होती। तो इस प्रकार हम देख रहे हैं पी ब्रांच जो है उसमें आवृत्ति जो है विशुद्ध कंपन आवृत्ति से कुछ कम आवृत्ति प्राप्त होती है, जबकि न्यू आर ब्रांच के लिए delta J equal to plus one selection rule के संगत आवृत्ति का मान जो है विशुद्ध कंपन आवृत्ति से कुछ अधिक आवृत्ति प्राप्त होती है। तो इस प्रकार हमें विशुद्ध कंपन जो ऊर्जा स्तर है या उसमें संक्रमण जो होता है उससे ऊपर और नीचे की आवृत्तियाँ प्राप्त होती हैं। और इसका अगर हम ग्राफ प्लॉट करें तो ये इस प्रकार का पी ब्रांचेज और आर ब्रांचेज, पी शाखा के संगत ये आवृत्तियाँ प्राप्त होती है, आर के संगत उच्च आवृत्ति की आवृत्ति प्राप्त होती है। Nu equal to nu zero जो है उसके संगत कोई आवृत्ति हमें प्राप्त नहीं होती। तो इस प्रकार हमने देखा कंपन विधा के लिए कंपन और घूर्णन स्पेक्ट्रम का मान किस प्रकार से हमें प्राप्त होता है और यह डिफरेंट डिफरेंट मॉलिक्यूल्स के लिए लें तो अलग-अलग प्राप्त होता है। जैसे यहाँ पे हम अध्ययन कर रहे हैं H C L, H C L में एच और सी एल, सी एल के दोनों आइसोटॉप्स यूज कर रखे हैं, सी एल थर्टी फाइव और थर्टी सेवन। उसके संगत यदि एटॉमिक वेट चेंज हो रहा है, एटॉमिक वेट से जो जड़त्व आघूर्ण है उसके मान में परिवर्तन आएगा, जड़त्व आघूर्ण के मान में परिवर्तन से उसके संगत आवृत्ति के मान में भी परिवर्तन आता है, क्योंकि यह फॉर्म जो है वह आई का यहाँ डिनोमिनेटर में यूज हो रहा है। और ये हम पहले भी अध्ययन कर चुके हैं, एटॉमिक वेट या जड़त्व आघूर्ण के मान पर निर्भर करता है, तो उसके संगत हमें अलग-अलग मान प्राप्त होते हैं। तो इस प्रकार हमने देखा एच सी एल अणु के लिए अवशोषण का कंपन घूर्णन स्पेक्ट्रम। धन्यवाद, thank you.